हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा चॉकलेट फ्लेवर का 1 kg का cake है और मैं प्रिस्टीन कंपनी का यूज़ करती हूँ प्रीमिक्स। और उसमें कुछ भी नहीं करना रहता है, उसमें सब मिक्स रहता है। आपको खाली उसको ला के और पानी डाल कर है ना उसका स्मूथ सा बैटर बनाना रहता है और कुछ भी नहीं डालना रहता है अगर आप रेडीमेड प्रीमिक्स यूज़ करते हैं तो। लेकिन आपको अगर घर के प्रीमिक्स से बनाना है cake तो वो भी मेरे चैनल पे मौजूद है, आप जाकर चेकआउट ज़रूर करें। और अगर आप बना लेंगे ना तो आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। और ये मेरा है ना 200 ग्राम प्रीमिक्स यूज़ करी थी, क्योंकि 1 kg के लिए ना आप 200 ग्राम लेंगे ना तो एकदम परफेक्ट रहता है। अगर इससे ज़्यादा लेंगे ना आप प्रीमिक्स तो आपको है ना whipping cream कम डालना पड़ेगा। मैं है ना इसमें 400 ग्राम whipping cream यूज़ करी हूँ और 200 ग्राम dark compound यूज़ करी हूँ और 200 ग्राम प्रीमिक्स यूज़ करी हूँ। तो अगर आपको प्रीमिक्स की क्वांटिटी बढ़ानी रहेगी ना तो आपको है ना whipping cream की क्वांटिटी कम करनी पड़ेगी। और चॉकलेट की क्वांटिटी तो आप कम ना ही करें तो बेहतर है, कम करेंगे तो भी हो जाएगा, लेकिन जितना ज़्यादा dark compound डालेंगे उतना ही ज़्यादा आपका अच्छा लगेगा। और मैं है ना मोडे का dark compound यूज़ करती हूँ और टर्पोलाइट या इजी विप मेरे इधर जो भी अवेलेबल रहता है मैं ये दोनों ही यूज़ करती हूँ। आपके नियर बाय में जो भी रहे आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है टेस्ट वाइज का। ब्रांड आगे पीछे रहेगा तो प्राइस आगे पीछे हो सकती है, लेकिन टेस्ट में कोई दिक्कत नहीं होगा। और मैं अपने स्पॉन्ज में 3 लेयर करी थी, क्योंकि है ना 1 kg का रहता है तो 3 सही रहता है, 4 होगा ही नहीं, और 2 करेंगे तो ज़्यादा मोटा हो जाएगा, तो इसलिए मैं 3 करी हूँ। क्योंकि बेकरी में भी 1 kg का जब लेते हैं ना तो 3 ही लेयर रहता है, उसी हिसाब से मैं भी 3 करी हूँ। और अपने व्हिप क्रीम में भी मैं गनाश डाल रही हूँ और वैसा भी नीचे भी डाली हूँ ऊपर भी डाली हूँ, क्योंकि मुझे टेस्ट में बेस्ट चाहिए था। अगर आपको स्पॉन्ज के ऊपर नहीं डालना है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बीच में ही एक ही बार डालेंगे ना तो भी हो जाएगा। मतलब मुझे टेस्ट बढ़ाना रहता है इसलिए मैं डाल देती हूँ, क्योंकि अभी मैं नया नया बना रही हूँ। मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरा cake कहीं बनकर जाए और वो है ना कस्टमर को अच्छा ना लगे, इसके लिए है ना मैं अच्छे से ही dark compound डालती हूँ। आप भी अगर शुरू शुरू में बनाना सीख रहे हैं ना तो ये बात का ज़रूर ध्यान दें। और ये मेरा लेयरिंग हो गया है और इसके बाद है ना आपको भी ये स्टेप ज़रूर फॉलो करना है, क्योंकि आप जब तक ये स्टेप फॉलो नहीं करेंगे ना आपका cake सुंदर नहीं बनेगा, ऐसा प्रोफेशनल नहीं लगेगा। cake तो बन जाएगा, उसमें खाने में करने में कोई दिक्कत नहीं आएगा, लेकिन है ना प्रोफेशनल भी दिखना चाहिए। इसके लिए है ना आपको अपने cake को क्रम कोट करना ही करना है। जब आप क्रम कोट कर देंगे ना तो फिनिशिंग भी अच्छी आएगी, लुक भी अच्छा आएगा और आपको बनाने में भी अच्छा लगेगा कि हाँ मेरा cake वाकई में बहुत सुंदर बना है। और ये जो cake मैं बनाने जा रही हूँ ना ये वाकई में बेकरी स्टाइल है, ऐसा आज तक मैं देखी नहीं हूँ कि कहीं मैं बेकरी में जाऊँ और ये वाली डिज़ाइन ना रहे। और आप लोग भी कमेंट करके ज़रूर बताना कि हाँ बेकरी में ये वाली डिज़ाइन तो रहती ही रहती है।
और मैं आप लोगों को आज है ना एक बहुत काम की चीज़ बताने वाली हूँ कि कभी क्या रहता है कि सुबह में हमारा ऑर्डर रहता है और हम cake बना कर रख देते हैं ना तो वो सुबह में ना उसमें क्रैक आ जाता है। तो कभी आपको ऐसा रहे कि इमरजेंसी में रात में ही बनाना पड़े, सुबह में बनाने का टाइम बिल्कुल भी ना रहे तो आप दो चीज़ कर सकते हैं। एक है ना अपने cake को गनाश से कवर कर दें, उससे आपका cake है ना सुबह में एकदम फ्रेश रहेगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं। और ऐसा अगर कवर कर देंगे ना आप गनाश से तो आप है ना उस cake को एक से दो दिन तक भी अपने फ्रिज में रख सकते हैं, वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और एक दूसरा टिप है कि आप है ना अपने पूरे cake को जेल से कवर कर दें। जैसे कि आप कोई और फ्लेवर बना रहे हैं, चॉकलेट फ्लेवर नहीं बना रहे हैं तो आप गनाश से कवर तो कर नहीं सकते, तो उसके लिए ना आपको जेल से कवर करना पड़ेगा। आप कभी भी बेकरी में देखे होंगे ना कि जब वो लोग cake रखे रहते हैं तो नॉर्मल है ना वो जेल से या गनाश से कवर रहता है, इसलिए क्योंकि है ना उनका cake है ना उसी दिन का नहीं रहता है। ऑर्डर वाला cake वो अलग रखते हैं और रोज़ रेगुलर वाला cake अलग आधा के जी पाव के जी का रहता है। तो इसके लिए ना वो जेल से या गनाश से कवर करते हैं, उससे क्या होता है ना कि एक दो दिन तक का cake ख़राब नहीं होता है। तो कभी आपको इमरजेंसी रहे या कल का ऑर्डर है, मुझे आज ही कंप्लीट करना है और कहीं जाना है, तो आप ऐसा करके ज़रूर जाएं और आपका cake बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। आप एक बार मेरे बोलने से ये स्टेप ज़रूर फॉलो करें। और मैं अपने cake की पूरी फाइनल आइसिंग कर चुकी हूँ और इसके बाद है ना थोड़ा सा गनाश को गर्म करी हूँ, उसके बाद इसके ऊपर स्प्रेड करी हूँ, वो भी छान कर, क्योंकि है ना ये जब गनाश रखा रहता है तो थिक हो जाता है थोड़ा सा, उतने अच्छे से स्प्रेड नहीं होता है। तो आपको जब कभी टॉप पे ऐसा करना रहे तो आप थोड़ा सा गनाश अपना गर्म कर लें और अगर थोड़ा गर्म भी रहेगा अपने cake पे डालेंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि हमारी क्रीम ठंडी रहती है ना और उतना ज़्यादा तो हम गनाश गर्म नहीं करेंगे। और ये है ना मैं इसके लिए गोल गोल घुमाई हूँ क्योंकि ये रात को है ना मैं एक बजे cake बना रही थी और ये cake मुझे सुबह में देना था, तो इसके लिए मैं थोड़ा जल्दी में थी। वैसा क्या रहता है दो तीन मिनट मैं cake को छोड़ देती हूँ ना तो जितना उसको फैलना रहता फैल जाता है। तो लेकिन अगर आपको कभी जल्दी रहे तो आप ऐसा घुमाएंगे ना वो तुरंत स्प्रेड हो जाता है। और इसी वजह से ना मैं इसको बेकरी स्टाइल बनाई हूँ, क्योंकि है ना ये रात में मैं बना रही थी और सुबह में देना था। सात बजे मुझे ये डिलीवर करना था सुबह में, तो मैं बोली कि रात में बना कर रख दूँगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और प्लस सात बजे तो देना ही था, लेकिन ये जहाँ जाना था वहाँ बारह बारह बजे तक का कुछ कट होना था। तो मैं बोली कि ऐसा ना हो कि मैं कोई डिज़ाइन बना दूँ तो उसमें क्रैक आ जाए, तो इसके हिसाब से है ना मैं इसको पूरा गनाश से कवर करी हूँ। और ये cake में कोई इफ़ेक्ट नहीं आया था, उल्टा रात भर रखा था तो अच्छे से चिल्ड हो गया था और काफ़ी टाइम तक का ये सेट था। तो कभी आपको ऐसा इमरजेंसी रहे कि आप कल नहीं कर सकते हैं तो आज ही अपना cake ऐसे टाइप में बना कर रखेंगे ना, कोई दिक्कत नहीं आएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और मैं बेकरी स्टाइल तो बना ही रही थी, लेकिन है ना टेस्ट वाइज में भी अच्छा चाहिए था मुझे और लुक वाइज भी अच्छा चाहिए था, तो इसके लिए मैं इसके अंदर बहुत सारा चोको चिप्स डाली हूँ। बेकरी में आपको ऐसा नहीं मिलेगा।
अगर आप कस्टमाइज़ कराएंगे कि हाँ मुझे ऐसे टाइप का चाहिए तो वो अलग बात रहेगी। और ये cake का मैंने 500 चार्ज करी हूँ। वैसे नॉर्मली मैं 1kg 600 में देती हूँ, लेकिन कभी-कभी थोड़ा आगे पीछे हो जाता है। और थोड़ा सा अपने पाइपिंग बैग में मैं गनाश डाली हूँ और थोड़ा सा और डेकोरेशन कर दी हूँ। और ये रहा मेरे cake का फाइनल लुक। अगर पसंद आएगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और एक कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.